से बाहर निकल करके जब तुम आसमान को देखोगे तो कितना सुंदर दिखता है। आसमान में सूरज है, बादल है, और इसी चीज को अगर तुम रात को देखते हो तो तुम्हें तारे नजर आएंगे। एक सवाल उठना चाहिए तुम्हारे मन में, और शायद उठा भी होगा, क्या आसमान में तारों के अलावा, चांद के अलावा कुछ और भी है? एंड इसका जवाब है हाँ, आसमान में बहुत सारी चीजें हैं। और अगर हमें इन सभी चीजों को देखना है तो हमारे पास होना चाहिए एक टेलीस्कोप। हमारा जो बंटू है वो थोड़ा कंफ्यूज्ड है। बंटू के मन में एक सवाल आ रहा है जो शायद आपके मन में भी आ रहा होगा कि a telescope is used to observe space, ठीक है, but will one telescope be sufficient for us to observe completely? पूरे स्पेस को हम कंप्लीटली देख सकते हैं। बंटू के मन में जो सवाल है मैं सिंप्लीफाई कर देता हूं कि स्पेस के अंदर जो भी चीजें हैं उन्हें देखने के लिए हम टेलीस्कोप का इस्तेमाल करते हैं, पर क्या एक टेलीस्कोप दुनिया में या फिर स्पेस में जितनी भी चीजें हैं क्या उससे हम एक टेलीस्कोप से सभी चीजों को देख सकते हैं? इसका जवाब है शायद नहीं। Are telescope even installed in space? क्या स्पेस में भी टेलीस्कोप रखा गया है जहां से तुम किसी भी चीज को देख सकते हो? That's a good question. इन सभी चीजों के बारे में हम पढ़ने वाले हैं Class 9 science के इस चैप्टर में जिसका नाम है observing space telescope. यह है चैप्टर नंबर 18 और इसका आज हम देखने वाले हैं लेक्चर नंबर 1, जिसमें हम बात करेंगे पेज 209 टू 211 पे आने वाले हर एक चीज के बारे में। इस चैप्टर का लेक्चर 2 और 3 भी आएगा, बट एक और बात है कि इस चैनल पे हमने ऑलरेडी ये सारे चैप्टर्स कवर कर लिए जो भी आपको स्क्रीन पे दिख रहे हैं। इन सभी चैप्टर के लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे प्लेलिस्ट के, और हाँ इसके सारे नोट्स आपको मिल जाएंगे इस Telegram Channel पे। My name is Shubham Jha, an EducatorByChoice, a certified memory coach and a creative learner, and हाँ तुम सबका प्यारा भाई। Let's get started with today's lecture. बच्चों ये जो तुम देख रहे हो एक टेलीस्कोप है। टेलीस्कोप को पहली बार इन साइंटिस्ट ने इन्वेंट किया था जिनका नाम है हैंस। इन्होंने इसको डिस्कवर किया था 1608 में, और ये थे एक स्पेक्टिकल मतलब चश्मा बनाने वाले और रिसर्चर थे बेसिकली। इन्होंने पहला टेलीस्कोप बनाया था, और इन्होंने कैसे टेलीस्कोप बनाया, इन्होंने देखा जब दो लेंस को एक दूसरे के पास लाके रखा जाए तो जो हमें ऑब्जेक्ट है वो थोड़ा पास में दिखता है। सिंपल। बट पहली बार टेलीस्कोप यूज करने वाले या किसी को सजेस्ट करने के लिए, किसी को देने के लिए यूज करने वाले, उनका नाम था Galileo. Galileo in 1609 made the telescope for space observation. Galileo को स्पेस में काफी इंटरेस्ट था और इन्होंने स्पेस को देखने के लिए एक टेलीस्कोप बनाया। अब गैलीलियो ने जो टेलीस्कोप बनाया था वो कुछ इस प्रकार का दिखता है, बट इन्होंने क्या ऑब्जर्वेशन किया वो बहुत इंपॉर्टेंट है और उसे हमें बहुत डिटेल में पढ़ना है। सबसे पहले इन्होंने कुछ ऑब्जर्वेशन किया था, वो था, देखो यहाँ पे, he observe craters on moon. Galileo ने कुछ एविडेंस दिए थे अपने ऑब्जर्वेशन से, और पहला चीज था कि he observe craters on moon. अब तुम्हें ये मून दिख रहा है और इसमें जो ये ऐसे ऐसे पार्ट दिख रहे हैं इसको हम लोग क्रैटर्स बोलते हैं। दूसरा जो ऑब्जर्वेशन था गैलीलियो का वो था he saw four moons revolving around the Jupiter, proving Proving not everything revolves around the earth. समझना, यह है जुपिटर और इसके बाजू में चार मून घूम रहे हैं। पहले लोगों को लगता था कि अर्थ सेंटर में और अर्थ के आसपास सभी चीजें घूमती हैं, बट गैलीलियो ने इसको गलत साबित किया अपने इस ऑब्जर्वेशन से। तीसरी वाली जो चीज है वो है black spot on the sun. तो मैं अभी आपको एक फोटो दिखा रहा हूं जहां पे सन के ऊपर एक ब्लैक स्पॉट आपको दिख रहा होगा, ये भी गैलीलियो ने ऑब्जर्व किया था। और एक और बहुत ही इंटरेस्टिंग सी चीज गैलीलियो ने ऑब्जर्व किया था और वो है रिंग अराउंड द सैटर्न। आपको पता है शनि ग्रह, इस शनि ग्रह के आसपास बड़ी खूबसूरत सी रिंग होती है जिसको गैलीलियो ने अपने टेलीस्कोप में देखा था। हाँ, ये इतना क्लियर इमेज नहीं देखा था, बट इस चीज को गैलीलियो ने पहले ही कह दिया था। So this were the observation made by Galileo. अब मैं आपसे पूछना चाहता हूं एक सवाल, और सवाल है Galileo saw dash moon revolving around the Jupiter. अभी अभी बताया तो तुम इसको नीचे कमेंट्स में बता दोगे। अब आगे बढ़ते हैं और मैं आपको एक इंटरेस्टिंग सी चीज बताता हूं। तुम्हारा भाई अनअकैडमी पे काफी सारे फ्री लेक्चर्स लेता है जिसको आप ज्वाइन कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक से। इन, ये सारे क्लासेस एब्सोल्युटली फ्री होते हैं। सिंपली तुम्हें एक इनवाइट कोड डालना है SJSUPER10। है ना, एक बात बताऊं, अब मैं नाइन्थ के लिए भी पढ़ाने वाला हूं। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक फ्री Test series भी है। मैं तो तुम्हें कुछ क्वेश्चन प्रैक्टिस करने के लिए देता ही हूं, बट तुम इस फ्री Test series को भी ज्वाइन कर सकते हो जो कि एसएससी Class 9 के लिए है। यहाँ पे आपको मैथ्स, साइंस, सोशल साइंस और इंग्लिश का मिल जाएगा। टोटल 12 क्वेश्चन होंगे, ड्यूरेशन है 60 मिनट और ये पूरा मार्च चलने वाला है, Wednesday, Friday, Saturday 1 PM and 8 PM। तो इस टेस्ट को जरूर देना जिससे तुम्हारी प्रैक्टिस हो जाएगी। और इस टेस्ट को भी अनलॉक करने के लिए तुम्हें सेम कोड यूज करना है SJSUPER10। इस Test series का भी लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। एक और इंटरेस्टिंग बात, अब मुझे पता है कि तुम लोग आगे जाके टेंथ में ही पढ़ने वाले हो, ठीक है। अब तुम ये चैप्टर पढ़ रहे हो, that means कि तुम आगे टेंथ में जाओगे, तो तुम एनरोल कर सकते हो खुद को अनअकैडमी के इमर्ज, जो कि एक प्रकार का मॉक टेस्ट होता है। और जस्ट तुम अंदाजा लगा लो कि बोर्ड के पेपर कैसे होंगे। ध्यान से सुनना, यहाँ पे आप जब एनरोल करोगे, ठीक है, तो आप प्रैक्टिस कर सकते हो अपने फाइनल एग्जाम के लिए with live test series and test test. Detailed performance report मिलेगा हर एक लर्नर को, एंड यहाँ पे जो क्वेश्चन पेपर होगा उसका एनालिसिस एंड डिस्कशन क्लास भी होगा हर एक मॉक टेस्ट के बाद। ये 4 से 8 मार्च तक चलने वाला है 5 पीएम ऑनवर्ड्स। और अगर तुम लेट देख रहे हो तो तुम ये फ्री Test series में आ ही सकते हो और मेरे FREE Live class में आ ही सकते हो। यहाँ पे डिटेल दिख रहा, दिख रहे होगे आप स्क्रीन पे, Friday, Saturday, Sunday, Monday, Tuesday, science mock test 1, science mock test 2, maths 1, maths 2 और इंग्लिश का टेस्ट होने वाला है इमर्ज में। तो इमर्ज जो Maharashtra Board के लिए, उसको एनरोल करने का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, Test series का लिंक डाल दूंगा, मेरे अपकमिंग FREE Live classes का भी लिंक डाल दूंगा। तो मिलते हैं वहां पे। और एक छोटी सी लास्ट बात और है कि अभी अगर आप में से कोई भी अनअकैडमी का PLUS subscription लेना चाहता है, जो कि एक पेड क्लासेस होता है, तो अगर आप एक ईयर का subscription लेते हो तो आपको 6 मंथ का एक्सटेंशन फ्री मिलेगा। ये लिमिटेड टाइम ऑफर है और यहां पे तुम सिंपली जो कोड यूज कर सकते हो वो कोड है तुम्हारा हम्म, ये नहीं, आपको यूज करना है ये वाला code SJSUPER10। Code remain same for everything, तो तुम सिंपली जाकर के इसे ले सकते हो। This is the code SJSUPER10, जिसका आप इस्तेमाल करोगे तो आपको एक साल के subscription पे छह मंथ का फ्री एक्सटेंशन मिल जाएगा। आप एमर्ज में एनरोल कर सकते हो, फ्री लाइव टेस्ट दे सकते हो और साथ ही साथ मेरे फ्री लैब अपकमिंग क्लासेस में आ सकते हो। तो depending on upon your choice आप किसी भी चीज में एनरोल कर सकते हैं। चलिए, the code is SJSUPER10, all the links are in the description. और अब हम आगे की बातें करते हैं। देखो बच्चों, लाइट के बारे में थोड़ी सी बातें करते हैं। लाइट एक प्रकार का इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव होता है। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव से हम बोलना चाह रहे हैं कि ये वैक्यूम में भी ट्रैवल कर सकता है। ऐसा नहीं कि इसको एक मीडियम चाहिए ही चाहिए। लाइक हमारा जो साउंड था उसको एक मीडियम चाहिए ही था। स्टडी ऑफ साउंड तुमने पढ़ा है, नहीं पढ़ा है तो उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ध्यान से सुनना। Every wave has a characteristic wavelength. हर एक वेव का एक वेवलेंथ होता है। तो लाइट अगर एक इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है तो उसका भी एक वेवलेंथ होगा। अब इसको हम इस तरीके से समझ सकते हैं कि मान लो एक प्रिज्म है, यहां से एक व्हाइट लाइट तुम पास करोगे तो तुम्हें ये स्पेक्ट्रम देखने को मिलेगा। इस चीज को हम बोलते हैं इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। तुम्हें पता है नीचे violet, indigo, blue, green, yellow, orange, red, VIBGYOR जिसको तुम कहते हो। अब यहां पे जो तुम्हें दिख रहा है, ये सारे कलर जो भी तुम्हें दिख रहे हैं, इनमें रेड का वेवलेंथ है, ठीक है, लैम्बडा से हम लोग वेवलेंथ दिखाते हैं 800 नैनोमीटर। वॉयलेट जो है उसका वेवलेंथ है 400 नैनोमीटर। इससे तुम्हें क्लियरली समझ में आ रहा होगा कि ऊपर से नीचे जब हम आ रहे हैं तो वेवलेंथ कम हो रहा है। तुम सोचते हो कि दुनिया में इतने ही कलर है, बट ये गलत है। व्हाइट में इतने ही कलर नहीं है, ये तो विजिबल रेंज है कलर्स का, ये विजिबल रेंज है। इसके ऊपर और इसके नीचे होता है इनविजिबल रेडिएशंस, मतलब इनविजिबल रेंज होता है जो तुम आंखों से देख नहीं सकते हो। मेरी बात ध्यान से सुनना। अगर मैं ऊपर की बात करूं तो यहां पर रेडियो वेव है, माइक्रोवेव है एंड इंफ्रारेड वेव है। इन सभी के जो भी वेवलेंथ है वो मैंने ऊपर लिख दिया, तुम्हें दिख रहा होगा ऊपर ज्यादा है और फिर नीचे कम होते आ रहा है। हमने विजिबल की बात करी थी, अब इसके नीचे जो इनविजिबल है उसमें अल्ट्रा वायलेट है, एक्सरेज है और गैमा रेज है। सभी चीजों का वेवलेंथ यहाँ पे लिख दिया गया है। You can clearly see कि ऊपर से नीचे जब हम आ रहे हैं तो वेवलेंथ घटता जा रहा है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं और एक सवाल है मेरे पास आपके लिए, light is an dash wave. तुम्हें इसका आंसर नीचे कमेंट्स में देना है और तुम्हें कैसा लग रहा है लेक्चर ये भी बताना है। इसके नोट्स भी तुम्हें मिल जाएंगे टेलीग्राम पे। चलिए आगे बढ़ते हैं। अरे बच्चों, मैं जब मेरे टेंथ में था, नाइन्थ में था, तो मुझे गाइड करने वाला कोई नहीं है, बट नहीं था, बट मैं चाहता हूं कि जब तुम टेंथ में आओ तो तुम्हें मैं गाइड करूं, ठीक है। इसीलिए मैंने एक छोटी सी, एक छोटा सा चीज बनाया एंड this is, uh, एक सेकेंड, ओके, तो ये है हमारा पर्सनल मेंटोरशिप। इसमें आपको ज्वाइन करना चाहिए नहीं करना चाहिए, इसका एक मैं सिंपल तरीका आपको बताता हूं। इफ यू आर समवन जिसको ऐसा लगता है कि अगर लाइफ में मुझे कोई भी गाइड कर दे तो, तो मैं भाई मचा दूंगा, तो ये मेंबरशिप आपके लिए है। भैया पैसा कितना लगेगा? Of course it is paid. तो इसका पैसा जो है उससे पहले बेनिफिट्स बताना चाहता हूं। ये निम्नलिखित बेनिफिट्स है यहाँ पे जो आप पढ़ सकते हो और आपको आसानी से समझ में आ जाएगा। मेरे गुरुजी ने मुझे सिखाया था promise less and deliver more.
ये तो मैं तुम्हें प्रॉमिस कर रहा हूँ, इससे बहुत ज्यादा चीजें मिलेंगी। एक चीज जो तुम्हें नहीं मिलेगी वो है सिलेबस वापस नहीं पढ़ाया जाएगा, क्योंकि सिलेबस तो ऑलरेडी मैंने यूट्यूब पे फ्री में डाल दिया है, नोट्स फ्री में डाल दिया है, तो नोट्स और सिलेबस के लिए ये चीज नहीं है, बट बाकी हर एक बेनिफिट तुम्हें मिलने वाला है। अब इसके लिए मैंने एक साल का जो अमाउंट रखा है वो मैंने रखा है नाइनटी नाइन रुपीज। कुछ लिमिटेड सीट है, तुम्हें कैसे समझ में आएगा कि मेरे, अ, मैं 99 में इनरोल कर सकता हूँ या नहीं कर सकता हूँ, तो उसका सिंपल सा तरीका है। नीचे जब तुम पर्सनल मेंटरशिप वाले, अ, लिंक पे क्लिक करोगे तो वहां पे तुम्हें पूछेगा एक डिस्काउंट कोड, नीचे ऑप्शन रहेगा, वहां पे तुम विनर ये डिस्काउंट कोड डाल के देखना। अगर ये कोड एप्लीकेबल है तो तुम मान लो 199 का 99 हो जाएगा एक साल के, तो तुम समझ जाना कि सीट्स अभी भी खाली है, और अगर नहीं है तो तुम समझ जाना सारे सीट्स फुल हो गए। ओके, तो W I double N E R winner ये कोड तुम्हें यूज करना है और तुम मेरे पर्सनल मेंटरशिप में आ सकते हो। कब आना है तुम्हें? जब तुम्हें लगता है कि अगर कोई मुझे अच्छे से गाइड कर देना, मेरे साथ सीनियर मेरा भाई, तो मैं मचा दूंगा। Thank you so much for listening to me. अब आगे बढ़ते हैं। ऑप्टिकल टेलीस्कोप, ऑप्टिक्स मतलब होता है लाइट, तो वो टेलीस्कोप जो विजिबल रेंज ऑफ लाइट पे काम करता है उसको हम ऑप्टिकल टेलीस्कोप कहते हैं, और इसको हम विजिबल रेडिएशन टेलीस्कोप भी कहते हैं। अब ध्यान से सुनना, ये है हमारा आसमान और इसमें चमक रहे तारे। ऑप्टिकल टेलीस्कोप दो प्रकार के होते हैं। पहला होता है रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप, जिसके बारे में हम इस लेक्चर में पढ़ने वाले हैं और उसके डिसएडवांटेजेस पढ़ने वाले हैं, और दूसरा होता है रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप, जिसके बारे में हम बाद में पढ़ेंगे। Let's talk about refracting telescope. तो वो है चांद, ये है एक रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप। अब जो चांद है वो हमारा सोर्स ऑफ लाइट है, क्योंकि वहां से लाइट आ रहा है मान लेते हैं, ठीक है, चांद की जगह कुछ और भी हो सकता है। अब वहां से लाइट आएगा, अब जो ऑब्जेक्ट की तरफ पॉइंट होता है लेंस, उसको हम बोलते हैं ऑब्जेक्टिव लेंस, और यहां पे हम अपना आंख डाल के देखेंगे तो इसको हम बोलेंगे आईपीस। क्या आप लोगों को दिख रहा है? जी हाँ, इसको हम बोलेंगे आईपीस क्योंकि इस जगह पे हमारा आंख होता है। अब ऑब्जेक्ट से यहां की तरफ, ऑब्जेक्टिव लेंस की तरफ, जो ऑब्जेक्ट की तरफ है, लाइट आएगा, वो लाइट बेंड होगा क्योंकि एक लेंस है और रिफ्रैक्शन हो रहा है बेसिकली, समझाता हूं मैं तुम्हें, और वो हमारे आईपीस के पास दिख जाएगा। अब इस चीज को थोड़ा अच्छे से समझते हैं। Objective lens, eyepiece lens, object से लाइट आया, ये लाइट जैसे ही इसमें आएगा ये बेंड हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पे जो लेंस है वहां पे मीडियम बदलता है। इन सारी चीजों के बारे में आप टेंथ में बहुत डिटेल में पढ़ोगे तो टेंशन नहीं लेना है। ये बेंड होकर के आगे जाएगा, किसी पॉइंट पे यहाँ पे मीट करेगा because it's a convex lens, और फिर आईपीस के पास जाएगा और यहाँ पे हम देख लेंगे। ध्यान से देखना, अगर मुझे कोई बड़े से ऑब्जेक्ट का इमेज देखना है तो वहां से मैक्सिमम लाइट आना चाहिए, ज्यादा से ज्यादा लाइट आना चाहिए। अगर मुझे ज्यादा से ज्यादा लाइट चाहिए उस हेवनली ऑब्जेक्ट से, हेवनली मतलब स्पेस में जो है, तो मुझे इसका साइज बढ़ाना पड़ेगा, राइट। जितना बड़ा ये रहेगा उतना ज्यादा लाइट कलेक्ट करेगा और उतना ज्यादा मुझे क्लियर इमेज मिलेगा। बट इसके कुछ डिसएडवांटेजेस है जिसके बारे में बाद में बात करेंगे, अभी हमारे टॉपिक पे चिपकते हैं। तो ये लाइट रे आया, ठीक है, ये लाइट रे यहाँ पे बेंड हुआ, देखो light ray changes its direction, light यहां से आया और ये बेंड हो गया, राइट। ऐसा सीधे ना जा करके देखो ये जो लाइट है उसको कैसे जाना चाहिए था नॉर्मली, ऐसे सीधे सीधे चलना चाहिए क्योंकि light always travels in a straight line, but ऐसा ना करके हमारा लाइट रे बेंड हो गया, राइट। क्यों बेंड हुआ? क्योंकि मीडियम बदला है।
As it enters lens from the atmosphere, lens में एटमॉस्फेयर से मीडियम बदला है। इसी चीज को हम कहते हैं रिफ्रैक्शन, क्योंकि इस टेलीस्कोप में लेंस है और यहाँ पे रिफ्रैक्शन हो रहा है क्योंकि लाइट रे बेंड हो रहा है, इसीलिए इसको हम कहते हैं रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप। अगर मीडियम बदलेगा तो लाइट का डायरेक्शन बदलेगा और लाइट का डायरेक्शन को बदलने को हम रिफ्रैक्शन कहते हैं, और क्योंकि इस टेलीस्कोप में रिफ्रैक्शन हो रहा है तो इसको हम रिफ्रैक्टिंग टेलीस्कोप कहेंगे। बहुत सिंपल। अब यहाँ पे देखो लाइट रे आ रहा है, इस पॉइंट पे मीट कर रहा है, बट लाइट रे ऐसे ना करके मान लो कि इस तरीके से आए, थोड़ा इंक्लाइंड आया, इन that case ये लाइट रे बेंड होगा और किधर इस पॉइंट पे मिलेगा, क्योंकि सेम लेंस है तो फोकल लेंथ सेम होगा। इन सारी चीजों के बारे में आप टेंथ में अच्छे से पढ़ने वाले हो, ठीक है। यहाँ पे मीट करेगा तो जब ये आगे बढ़ेगा लाइट रे तो यहाँ पे आ जाएगा, लेकिन हमारा तो आईपीस लेंस छोटा है तो हमें क्या करना पड़ेगा, आईपीस लेंस के साइज को बढ़ाना पड़ेगा। अगर आईपीस लेंस के साइज को हम बढ़ाएँगे तो हमारा लेंस भी बड़ा हो जाएगा। आप समझ रहे हो मेरी? तो ये दिक्कत वाली बात है। ऐसे कुछ डिसएडवांटेजेस है, ध्यान से समझना। ये तो छोटी सी बात थी, कुछ डिसएडवांटेजेस के बारे में बात करता है। पहला डिसएडवांटेज जो तुम्हारा है वो है कि अगर तुम चाहते हो, जैसा कि मैंने तुम्हें बताया था कि तुम्हें क्लियर इमेज मिले, तो तुम्हें क्या ब्राइट इमेज चाहिए, सोर्स से ज्यादा से ज्यादा लाइट कलेक्ट करना पड़ेगा, मैक्सिमम पॉसिबल लाइट। तो तुम्हारा जो ऑब्जेक्टिव लेंस है वो बड़ा से बड़ा होना चाहिए। मान लेते हैं ये हमारा ऑब्जेक्टिव लेंस है और इसको हम बहुत बड़ा करना चाहते हैं। अब ज्यादा बड़ा करना बहुत मुश्किल है। However it is very difficult to make a very large lens. तुम उसको कैरी कैसे करोगे, एक जगह से दूसरी जगह लेके कैसे जाओगे? पर मान लेते हैं कि तुमने एक बड़ा सा लेंस बना दिया, या फिर तुमने जुमा जो भी लेंस है वो उस पर लाइट गिरा, वो लाइट रे क्या होता है, बेंड होता है, तुम्हें क्लियर इमेज मिलता है इससे, राइट। बट, बट तुम्हारा बहुत बड़ा लेंस है तो जो लेंस है वो ग्लास से बना हुआ है। ग्लास एक फ्लूइड है, ठीक है, ये फ्लूइडिटी दिखाता है बेसिकली। फ्लूइडिटी मतलब वो थोड़ा पचक सकता है। मैं तुम्हें समझाता हूं, ये जो तुम्हारा लेंस है वो क्या हो सकता है, वो बेसिकली इस तरीके का थोड़ा सा हो सकता है, ऐसा मुड़ सकता है। और अगर ये मुड़ेगा तो इसके पूरे फोकल लेंथ की वॉट लग जाएगी। तो लाइट जो एक पॉइंट पे मिलना चाहिए वो ऐसे अलग-अलग पॉइंट पे मिलेगा और तुम्हें क्लियर इमेज नहीं मिलेगा, तुम्हें कुछ ऐसा ब्लरी इमेज मिलेगा। ये एक डिसएडवांटेज था। दूसरे डिसएडवांटेज की अगर मैं बात करूँ तो ध्यान से सुनना क्या है, अगर हमें क्लियर इमेज चाहिए तो हमें इसका साइज बढ़ाना पड़ेगा, राइट। तुम ये सब पढ़ लेना जो भी लिखा है। अगर मैं इसका यहाँ पे लाइट रे मीट कर रहा है तो मान लेते हैं कि मैंने इसका साइज को बड़ा कर दिया, तो क्या होगा कि ये यहाँ पे मीट करने की जगह अब यहाँ मीट करेगा, तुम देख पा रहे हो, यहाँ पे मीट करेगा। अब यहाँ पे मीट करेगा तो हमारा लेंथ भी तो बढ़ गया टेलीस्कोप का। अब लंबा टेलीस्कोप लेके जाना और डिफिकल्ट है छोटे टेलीस्कोप से। जितना बड़ा तुम ऑब्जेक्टिव लेंस और आईपीस लेंस को करोगे उतना बड़ा तुम्हारा टेलीस्कोप हो जाएगा, उसका लेंथ भी बढ़ जाएगा। तो इस टेलीस्कोप को तुम कैरी कैसे करोगे, समस्या है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब ध्यान से देखना अगला वाला, जो हमारा ये लेंस है उसमें से व्हाइट लाइट आ रहा है। व्हाइट लाइट के अंदर हमने देखा था कि बहुत सारे और भी लाइट होते हैं, अलग-अलग लाइट का हमने देखा था अलग-अलग क्या होता है, वेवलेंथ होता है। अब अलग-अलग वेवलेंथ होने के कारण ये अलग-अलग लाइट अलग-अलग तरीके से बेंड होंगे, अलग-अलग पॉइंट पे बेंड होंगे, तो सारे कॉमन पॉइंट पे मिलेंगे इसकी कोई गारंटी नहीं है। इसी चीज को हम बोलते हैं क्रोमेटिक एब्रेशन।
एंड बिकॉज ऑफ विच तुम्हें सेम कलर का इमेज नहीं मिलेगा, उसके ऊपर थोड़ा सा इस तरीके का गड़बड़ होगा। इज इट क्लियर? तो बेसिकली कलर्स अलग-अलग होने के कारण थोड़े से एरर हो सकते हैं अलग-अलग वेवलेंथ पे। तो ये कुछ तीन तुम्हारे बेसिकली डिसएडवांटेज थे। अब अगले लेक्चर में हमें पढ़ना है रिफ्लेक्टिंग टेलीस्कोप बहुत डिटेल में। कुछ क्वेश्चंस है, which of the following is not a type of optical telescope, तुम्हें नीचे कमेंट करके आंसर बताना है। Which of the following is not a type of optical telescope. Okay, अगला है chromatic aberration occurs in which of the following telescope, तुम्हें इसका नीचे कमेंट में आंसर बताना। तो चार क्वेश्चन तुमसे पूछे गए थे। अगर वीडियो अच्छा लगा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना और अपने जूनियर्स को शेयर कर देना, जिससे इस चैनल को ग्रोथ मिले। Thank you so much for watching this video. सारे नोट्स वगैरह सब मैं टेलीग्राम पे डाल दूंगा। Check out all the links in the description and thank you so much. Happy learning. अगला लेक्चर बहुत जल्द आ जाएगा और बाकी चैप्टर्स के भी लिंक डिस्क्रिप्शन में है। Once again happy learning.